चलिए मैं अपने खेत का आपको धान दिखा दे रहा हूं कि इस टाइम पे लगभग लगभग फूट गया है यानि कि अभी उपज हो गया है और पकने की देरी है एक महिना यानि दिपावली तक का जो टाइम रहता है उस टाइम तक पक जाता है तो यह जो धान की खेती है त खुर्पी खुर्पी से जो है कि इसकी निराई होती है निराई करने के बाद फिर खात देंगे खात देने के बाद फिर इसकी उपज होना चलू होता है तो अभी देख रेक अच्छे से हो गया है अब एक दो पानी और लगेगा उसके बाद धान पुरी तरीके से हो और नीचे की जो चीज है वो चारा के रूप में यू जाती है जैसे कि भैंस हो गई ये सब हो गई इनके लिए और उसको पूरा बोलते हैं आपे पूरा और उस पूरे को कटवा के जो है भूसा के रूप में प्रिवर्तित करके और घर पे रख दिया जाता है तो यह अपना जान है और मैं र्म अंदर हो जाता हु ला दिखने में मुझे अच्छा लग रहीज़्या है अधियर तो ब्रिखने के लिए कि यह कि नहाए फिप्सिया जो है इस तरीके से लगा दिया गया तो जिनके खेत में पानी funeral होता है यह क्युति आपना पाइपने के बाद अपने अपने खेतों में ले जाके सिचाई करते हैं और देखे साइड साइड में इस तरीके की जो धान है धान की खेती तैयार हुई है तो अभी कोई-कोई धान जैसे इस तरीके की फूड गया है और निकलना चालू हो गया है तो इसको बोलते हैं कि जब तैयार हो उनसे धान के सारी चीजें निकल जाएंगी और यहीं जब दुर्गा पूजा बीटता है यानि दिपावली की नजदीक नजदीक आते हैं तो फिर धान जो है कटने चालू हो जाते हैं धान अब फूट गए हैं मतलब रेडा पे आ गए हैं एक मानी और चाहिए उसके बाद से यह पूरी तरीके से जब हो जाएंगे